जिस प्रकार पूज्य महाराज श्री ने भी आपके बारे में बताया, यहाँ की बहुत ही लोकप्रिय सांसद हेमा मालिनी जी, जिन्होंने अपनी कला से तो लोगों तक अपनी पहचान बनाई बनाई, साथ ही साथ ब्रज और भगवान श्री कृष्ण की सेवा के लिए पिछले आठ नौ साल से जो यहाँ कार्य कर रही हैं और जिस जितना टाइम दे रही हैं, मुझे लगता है कि इससे पहले लोकल जो मथुरा के सांसद नहीं थे, वो बाहर से जब आते थे तो वो भी इतना टाइम नहीं दे पाए जितना आप यहाँ पर दे रही हैं। तो एक बार जोरदार ताली बजाकर उनको धन्यवाद दें। और पिछले, जहाँ तक मुझे याद है, मथुरा में अभी तक मथुरा डिस्ट्रिक्ट में पांच सीट हैं विधायक के लिए, और मथुरा में आज तक पांचों की पांचों सीट bjp को नहीं मिली। लेकिन मैं कहूँगा कि कार्यकर्ताओं का तो है ही उसमें योगदान, लेकिन आपका बहुत बड़ा योगदान रहा कि पांचों की पांचों सीट यहाँ मथुरा में bjp को इस बार मिली है। तो मैं हृदय से उनका स्वागत करता हूँ। इस विश्व शांति मिशन के आप श्री से निवेदन किया था कि आप जब 2016 में प्रियाकांजू मंदिर के उद्घाटन पर पधारी थी, आप आए थे और उस समय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित शाह जी थे, उस समय वो भी पधारे थे। तो आप दोनों के साथ में और भी कई कैबिनेट मंत्री थे उस समय पर जब ठाकुर जी का पाटोत्सव हुआ था। तो उस समय पर प्रिया कांजू कन्या विद्या धन योजना चलाई थी, 2016 से प्रारंभ है, जिसमें आज लगभग सात साल हो गई हैं और 125 कन्याओं को ब्रज की जो ज़रूरतमंद बच्चियां हैं, जो धन के अभाव में पढ़ नहीं पाती, तो पिछले सात साल से विश्व शांति मिशन के द्वारा उन 125 कन्याओं को हम पढ़ाई की जिम्मेदारी लिए हैं और उसी कार्य के लिए हमने यहाँ पर आज हेमा मालिनी जी को निवेदन किया था। लेकिन कार्यक्रम दो दिन लेट है और आप श्री को दिल्ली निकलना था, लेकिन महाराज श्री से कहा कि मैं कार्यक्रम में सम्मिलित होकर और इस योजना की शुभकामना देकर मैं निकलूंगी, लेकिन महाराज श्री के साथ में हमेशा वो खड़ी हैं और हम भी उनके साथ में। तो मैं निवेदन करूंगा कि वो मंच पर पधारें, व्यासपीठ से आशीर्वाद प्राप्त करेंगे और हृदय से जोरदार तालियों से यहाँ की बहुत ही लोकप्रिय सांसद श्रीमती हेमा मालिनी जी पूज्य महर्षि से आशीर्वाद प्राप्त करें। एक बार जोरदार तालियों से।
और मैं निवेदन कर दूं श्रीमती हेमा मालिनी जी से कि अभी 1 मार्च को ही पूज्य महाराज श्री को 25 वर्ष हुए हैं कथा करते हुए। ये आध्यात्मिक यात्रा के 25 वर्ष 1 मार्च को शिवरात्रि पर ही पूरे हुए। तो एक बार शुभकामनाएं मैं चाहूंगा कि हमारी श्रीमती हेमा मालिनी जी देंगी और फिर हम आगे क्रम की ओर बढ़ेंगे।
devkinandan ji द्वारा आयोजित प्रियकांत जी का होली महोत्सव के दौरान इतना सुंदर सा सत्संग हो रहा है यहाँ पर। यहाँ मुझे भी बुलाकर मेरा बहुत सम्मान बढ़ाया है और मेरे बारे में आप बहुत अच्छा बोलते हैं, <laughs> इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपको बताऊं, जब मैं पहली बार यहाँ सांसद बनने के लिए आई थी, बहुत घबराई हुई थी, तो इन्होंने मुझे बहुत साहस दिया, बहुत कुछ समझाया, ब्रज के लोग कैसे होते हैं, कैसा व्यवहार करना है, कैसा साड़ी पहनना चाहिए, आप दूसरा कोई ड्रेस पहन के मत आना। <laughs> तो मैं हमेशा इस इन चीज़ों को याद रखती हूँ। और घूंघट तो मैं, हमारी आदत नहीं है, इसके लिए नहीं, लेकिन बड़ा अच्छा लगता है जो जिसने भी घूंघट लगाए। फिल्मों में कर लेती हूँ घूंघट वगैरह, नॉट अदरवाइज। हमारा काम कुछ ऐसा होता है। आपने मुझे हमेशा बहुत सराहा, बहुत प्रोत्साहित किया है, अभी भी आगे भी देते रहेंगे, मुझे मालूम है। और आपका सुनने के लिए, आपका सत्संग सुनने के लिए इतने लोग यहाँ पर आते हैं। आप लोग बहुत ही भाग्यशाली हैं कि इतनी अच्छी तरह से सुनाते हैं आप। कोई कोई सुनाते हैं वो कुछ समझ में नहीं आता, ऊपर इधर से निकल जाता है, लेकिन आप बहुत डाउन टू अर्थ आकर आप जो एक एक चीज़ बताते हैं तो बहुत अच्छा लगा, मुझे भी बहुत अच्छी तरह से समझ में आ रहा है। <laughs> Really I am very happy. Shanti Seva Samiti के द्वारा आप बहुत बढ़िया काम कई सालों से करते आ रहे हैं और इस बार भी आप वैसे ही 25 कन्याओं को, हाँ? 125 कन्याओं को स्कूल फीस देने का निर्णय किया है। ये बहुत ही अच्छा काम है, क्योंकि कोरोना समय में बहुत सारे बच्चियां अपने माता-पिता से, पेरेंट्स से अलग हो गए हैं। बहुत ही दुख भरी कहानियां हैं, बहुत सारे सुना है। तो आप उनके लिए स्कूल फीस जो दे रहे हैं, बहुत ही अच्छा आप काम कर रहे हैं। आपको भगवान कृष्ण हमेशा ऐसे ही आगे बढ़ाते रहेंगे।
मैंने भी, आपने शायद देखा होगा, कौन बनेगा करोड़पति करके एक कार्यक्रम है जिस पर मैंने भी भाग लिया था। उसमें भी जितना जो भी पैसा आता है हम जीतते हैं, उसे भी हम, हाँ, मैंने भी यहाँ के गरीब बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए देने के लिए प्रॉमिस किया है। तो जैसा जितने भी लोग आएंगे उनको हम लोग भी मेरी तरफ से आपसे ही सीखा है, सो ये सब हम करेंगे। So much.
बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ, सांसद हों, विधायक हों, मंत्री हों, एमएलए हों, वो ऐसे हों जो धर्म को इतनी अच्छी तरीके से इतना बताइए वो स्वर्ग तक पहुंचा दिया। और क्या पकड़ होगी, जो प्रसंग हम भागवत में भरत जी का चरित्र सुना रहे थे, वही प्रसंग आपने कितना सुंदर और सटीक तरीके से, जिन श्लोकों को बड़े-बड़े विद्वान नहीं बोल पाते हैं, वो आपने बोलकर सहज भाव से अर्थ कर दिया। अब <clears throat> मैं सच कहता हूँ, ठाकुर जी ने चुन के भेजा आपको हमारे ब्रज में। बस आप दीर्घायु रहें और चकाचक यूं ही खूब सेवा करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे एक बार जोरदार ताली बजाकर आप।